यूरोप के अंदर study visa लेना चाहते हो बिना किसी सिंगल पैसा दिए हुए, कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, सब कुछ एजेंट करेगा आपकी तरफ से। visa आएगा तो आपने पैसा देना है, अदरवाइज किसी तरह का कोई भी सिंगल पैसा भी आपने एजेंट को नहीं देना। तो वीडियो को शुरू करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे study visa. गैप बहुत ज़्यादा आ चुका है, घर पे आप बिल्कुल free बैठे हो, बट आप यूरोप के अंदर एक एंट्री करना चाहते हो, एक पाथवे बनाना चाहते हो, ईजीएस्ट वे बनाना चाहते हो शेंगेन जोन के अंदर जाने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। किसी तरह को कोई भी रिस्क नहीं लेना आपने, बिल्कुल बिना किसी सिंगल पैसा दिए हुए यूरोप का study visa आपका अप्लाई होगा। visa लगने के बाद आपने पेमेंट देना है और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपने visa कहां से अप्लाई करना है, उनका नंबर क्या है, उनका एड्रेस क्या है, सब कुछ यहां पर आपको मेंशन कर दूंगा वीडियो के अंदर। तो आप डायरेक्टली कंपनी के साथ बात करके आप उनके साथ visa ले सकते हैं। visa लेने के बाद आपको पैसा पे करना पड़ेगा। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ा गैप आ चुका है, एज काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो आप यूरोप के अंदर study visa लेकर आगे जाने का सपना साकार कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले यहाँ पर आपको study visa, टूरिस्ट visa और वर्किंग visa की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। हेलो जी, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, एक बार फिर स्वागत है mr singh चैनल पर एंड आई होप बिल्कुल अच्छे होंगे। सो आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं study in europe. कंट्री का नाम है Bosnia. Bosnia जो कि शेयर करती है सर्बिया का बॉर्डर और दूसरी तरफ करती है क्रोएशिया का बॉर्डर। आप बिल्कुल मैप के अंदर भी देख पा रहे हैं, Bosnia एक यूरोपियन बाल्कन कंट्री है, जहां से आप बिल्कुल नेक्स्ट पाथवे बना सकते हैं। अगर शेंगेन जोन के अंदर एंटर करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन रहेगी। घर पे आप बिल्कुल free बैठे हो, किसी तरह का कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, काफ़ी ज़्यादा एजेंटों के पास जाकर अपना पैसा खराब कर चुके हो, तो ये अपॉर्चुनिटी आप मत खोना, क्योंकि इस अपॉर्चुनिटी के साथ आप शेंगेन जोन का अपना सपना साकार कर पाएंगे, क्योंकि यूरोपियन कंट्री है ये और यूरोप के अंदर अगर आप एंटर होते हैं तो आगे रास्ते बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो Bosnia के अंदर एक छोटी की अमाउंट, बिल्कुल कम बजट के अंदर और बिना किसी एडवांस दिए हुए आप Bosnia का study visa अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आपका 10 साल का भी गैप है, कोई दिक्कत नहीं है। चाहे आप घर पे बिल्कुल free बैठे हो, किसी तरह का कोई भी काम नहीं किया, तो भी आप इस study visa को अप्लाई कर सकते हो और बिना किसी रिस्क के। इस पैकेज के अंदर आपके एक साल की फीस, एक साल का इंश्योरेंस, आपका टीआरसी कार्ड, आपकी एप्लीकेशन फीस, आपको एयरपोर्ट पिकअप, एक महीने की अकोमोडेशन भी आपको बिल्कुल free ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड की जाएगी। आपको किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं है, ये सारी सर्विसेज आपको बिल्कुल free ऑफ कॉस्ट में मिलेंगी। तो अभी Bosnia study visa का अप्लाई करने के लिए इसी नंबर के ऊपर कॉल कीजिए। कि सबसे बड़ी बात मेरे को ये लगी कि आपने एक रुपया, अगर हम इंडियन रुपीज एक रुपये की भी बात करें, आपने किसी तरह का एक रुपया भी नहीं देना इस visa को लेने के लिए। आपको visa लगने के बाद पैसा पे करना है। कंपनी की सारी डिटेल्स यहां पर भी मेंशन हो रही है। डिस्क्रिप्शन के अंदर उनका व्हाट्सअप नंबर, उनकी डिटेल्स, कंपनी का एड्रेस ए टू जेड वहां पर मेंशन किया हुआ है। आप डायरेक्टली Bosnia study visa के बारे में बात कर सकते हैं और ये company tourist visa, study visa और वर्किंग visa की इंफॉर्मेशन के बारे में भी आपको गाइडेंस प्रोवाइड करेगी। इनके पास काफ़ी ज़्यादा वर्क visa भी है, काफ़ी ज़्यादा study visa भी है और टूरिस्ट visa के अंदर भी आपको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी और बिना किसी एडवांस लिए हुए ये काम करते हैं। डेफिनेटली बहुत अच्छी एजेंसी आपके लिए फाइंड की है, तो आप इनके साथ कॉन्टैक्ट कीजिए। बोस्निया के अंदर टेंथ पास भी चल जाएगा, आपके पास गैप नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अर्निंग की बात करें बोस्निया के अंदर आप आराम से 35 से चालीस हजार पे अर्न कर सकते हैं। जो लोग इंडिया के अंदर बिल्कुल free बैठे हैं उनके लिए 35 से चालीस हजार भी एक अच्छी अमाउंट है। Then time to time आप एक साल जो वहाँ पर स्टडी करने के बाद आगे शेंगेन का सपना भी देखना चाहते हो तो शेंगेन के अंदर भी जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, आप ग्रैब कीजिए। इंडिया से अगर अगर पहला कदम उठाएंगे तभी आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ बाहर देखने को मिलेंगी, राइट। बोस्निया एक बहुत सुंदर कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है। आपको मैंने बताया कि बॉर्डर कौन कौन से शेयर करते हैं। सर्बिया के लिए हमें एंट्री नहीं मिलती, लोग एजेंटों के पास जा रहे हैं छः लाख, साढ़े छः लाख सर्बिया की एंट्री करने के लिए, तो भी हो सकता है कि वहां पर एंट्री ना मिले। यहां पर एक छोटी अमाउंट में भी सर्बिया से भी आधी अमाउंट के के ऊपर आपको यहां पर study visa मिल रहा है और बिना किसी रिस्क के visa मिलेगा। डेफिनेटली लीगल तरीके से आप जाओगे, बिल्कुल हंसकर जाओगे, किसी तरह को कोई भी टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। तो आप study visa के लिए अभी कॉल कीजिए इसी नंबर के ऊपर, व्हाट्सअप नंबर भी अवेलेबल है और इनके लिए आप डायरेक्टली कॉल करके भी पूछ सकते हैं कि सर प्लीज़ हमें study in Bosnia के बारे में प्लीज़ बताइए। पूरी इंफॉर्मेशन आप इनके नंबर के ऊपर कॉल करके ले सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि इस चैनल के ऊपर हम ऐसे ही study visa, tourist visa और वर्क visa की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। Bye bye, love you, take care.